इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, once again welcome back to my channel Legalization Sir. So friend, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं भारतीय साक्ष्य अधिनियम से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव या MCQ क्वेश्चन के बारे में। तो इससे पहले हमने भारतीय साक्ष्य अधिनियम के MCQ के पांच पार्ट हमने बना दिए हैं, ठीक है ना, अपलोड कर दिए हैं। यदि आप नहीं देखे हैं तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक रहेगी, वहाँ पर आप क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो ये आज का हमारा Part 6 है इस भारतीय साक्ष्य के MCQ का, ठीक है ना। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि मृत्युकालिक कथन पर पाकाला नारायण स्वामी बनाम किंग एम्परर के बाद निम्न में से किस न्यायालय में निर्णित किया गया था। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है, ठीक है ना, आप इसका नाम ध्यान रखिए, जो पाकाला नारायण स्वामी बनाम किंग एम्परर है, जो मृत्युकालिक कथन से संबंधित है। तो ये किस न्यायालय ने निर्णित किया था? भारत का फेडरल न्यायालय, प्रीवी काउंसिल, मद्रास उच्च न्यायालय, भारत का उच्चतम न्यायालय। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर का, ठीक है ना। प्रीवी काउंसिल के द्वारा क्या किया था? पकाला नारायण स्वामी बनाम किंग एम्परर का बाद हेल्ड किया गया था, निर्णित किया गया था। तो यदि आपको मेरे लेक्चर से रिलेटेड कोई डाउट है या फिर आपकी कोई क्वेरी है तो आप इस इंस्टाग्राम अकाउंट पर मैसेज कर सकते हैं, जहाँ पे आपका सारा डाउट क्लियर किया जाएगा। उसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, क्वीन एम्प्रेस बनाम अब्दुल्ला एक अग्र निर्णय है, यानी कि इंपॉर्टेंट निर्णय किससे संबंधित है? स्वीकृति, संस्वीकृति, कथन या मृत्युकालिक कथन। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो होगा डी नंबर, अर्थात मृत्युकालिक कथन से संबंधित है। उसके बाद है थर्ड क्वेश्चन, निम्न में से किस वाद में मृत्युकालिक कथन का वाद नहीं है? मोती सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य। अब कौन सा वाद मृत्युकालिक कथन संबंधित नहीं है? मोती सिंह बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, खुशाल राव बनाम बॉम्बे, दीपचंद बनाम राजस्थान, आर बनाम जैन जैनकिंस। इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा सी नंबर का, अर्थात दीपचंद बनाम जो राजस्थान है, ठीक है ना, वह किससे संबंधित नहीं है? मृत्युकालिक कथन का वाद नहीं है। उसके बाद है फोर्थ क्वेश्चन, निम्न वादों में से कौन सा मृत्युकालिक घोषणा से संबंधित नहीं है? आर बनाम टालसन, क्वीन बनाम अब्दुल्ला, महबूब शाह बनाम किंग एम्परर, बारिंद्र कुमार घोष बनाम किंग एम्परर। तो मृत्युकालिक घोषणा से कौन सा बात संबंधित नहीं है? इसका सही आंसर कौन सा होगा? बी नंबर का, क्वीन बनाम अब्दुल्ला। तो इस बात में क्या कहा गया था कि इस बात में निर्णय किया गया था कि मृत्युकालिक कथन करने वाला व्यक्ति उसे इशारों के माध्यम से करता है तो ऐसा कथन मृत्युकालिक कथन में ग्राह्य होगा। अर्थात यहाँ पे जो बताया गया है इसका फोर्थ क्वेश्चन में कि कौन सा संबंधित है, तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या था कि बी नंबर, अर्थात जो क्वीन वर्सेस अब्दुल्ला था इसमें क्या किया गया था कि एक गला काट दिया गया था इसका, ठीक है ना, एक लड़की का, और उसने इशारों से बताया कि उसकी हत्या किसने की, तो वहाँ पर उसका यह कथन कि इशारों वाला वो क्या हो जाएगा, सुसंगत हो जाएगा, यहाँ पे ग्राह्य हो जाएगा। उसके बाद है मृत्युकालिक कथन को साक्ष्य में ग्राह्य होने के लिए निम्न में से क्या आवश्यक नहीं है? यह कि ऐसा कथन कथन करने वाले की मृत्यु के कारण से संबंधित होना चाहिए, यह कथन की करने वाले व्यक्ति की उसकी मृत्यु प्रत्याशंका थी, अर्थात उसको आशंका थी कि उसको उसकी डेथ हो जाएगी। सी नंबर है कि यह कि ऐसा कथन उस संव्यवहार को किसी परिस्थिति के बारे में किया गया था या उपरोक्त सभी। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर का, अर्थात यह कि कथन करने वाले व्यक्ति को उसकी मृत्यु की प्रत्याशंका थी, यह आवश्यक नहीं है। उसके बाद है सिक्स क्वेश्चन, जब कोई व्यक्ति मृत्यु की प्रत्याशंका में मृत्युकालिक कथन किसी पुलिस अधिकारी से करता है और तत्पश्चात वह बच जाता है, अर्थात किसी को ऐसा लगा, ठीक है ना, किसी ने उसको मारा और उसने क्या किया, उसको ऐसा लगा कि वह मर जाएगा, तो उसने क्या किया, पुलिस अधिकारी से कोई ऐसा कथन कर देता है और उसके बाद उसका इलाज चलता है, वह बच जाता है, ठीक है ना, तो वह धारा बत्तीस में ग्राह्य होगा। उसका जो कथन था वो कहाँ पर ग्राह्य होगा? ऐसे मरा नहीं है, कथन करने के बाद वो क्या है, बच गया है, तो धारा बत्तीस में ग्राह्य होगा, अग्राह्य होगा, या एक सौ सत्तावन के अधीन अधीन ग्राह्य होगा, या एक सौ चौवालीस में ग्राह्य होगा। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका सही आंसर है सी नंबर की धारा एक सौ सत्तावन Evidence act के अधीन वो क्या होगा, उसका जो कथन था वो ग्राह्य हो जाएगा, ग्राह्य एडमिश एडमिट हो जाएगा। उसके बाद है सेवंथ क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी धारा विधि की पुस्तकों में अंतर्विष्ट विधि के कथनों की सुसंगतता से संबंधित है? धारा सैंतीस, धारा अड़तीस, धारा छत्तीस या धारा उनतालीस। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपका जो सही आंसर है वो होगा बी नंबर का, अर्थात धारा अड़तीस। उसके बाद है पूर्व न्याय का सिद्धांत भारतीय साक्ष्य विधि की निम्न में से कौन सी धारा प्रावधानित है? धारा चालीस, धारा एक सौ चौवालीस, धारा चौंसठ, एक सौ चौंसठ या धारा एक सौ साठ। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे आपको जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर, अर्थात जो सेक्शन फोर्टीन है वो क्या है, पूर्व न्याय के सिद्धांत भारतीय साक्ष्य विधि के किस धारा पर प्रावधानित है? धारा चालीस में। उसके बाद है नाइन्थ क्वेश्चन, अधिनियम की धारा इकतालीस में निम्न में से किस प्रकार की अधिकारिता का उल्लेख नहीं किया गया है? प्रोबेट विषयक, नवाधिकरण विषयक, दिवाला विषयक या राजस्व विषयक। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा डी नंबर का, अर्थात जो राजस्व विषयक है उसका उल्लेख नहीं किया गया है section 41 of evidence act में। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो काफ़ी बार पूछा जा चुका है एग्जाम में। उसके बाद है साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत एडमिरल्टी न्यायालय के निर्णय सुसंगत होते हैं, ठीक है ना, किसमें? धारा उनतालीस, धारा चालीस, धारा इकतालीस या धारा बयालीस। तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो होगा सी नंबर का, अर्थात धारा इकतालीस। उसके बाद eleventh question, the decision of a probate court, जैसा जो प्रोबेट कोर्ट होती है उसका डिसीजन क्या है? A judgment in rem, a judgment in personam, conclusive proof या फॉरेन, फॉरेन जजमेंट। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो होगा ए नंबर, कि अ जजमेंट इन रेम। उसके बाद है ट्वेल्थ क्वेश्चन, विशेषज्ञों की राय कब सुसंगत होती है? जब विज्ञान या कला की किसी बात पर न्यायालय की राय बनानी हो, या फिर जब हस्तलेख या अंगुली चिन्हों के अन्यथा के बारे में निश्चय करना हो, या जब किसी विदेशी विधि की किसी बात पर राय बनानी हो, या फिर उपरोक्त सभी मामलों में सुसंगत होती है विशेषज्ञों की राय। यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा बी नंबर, कि जब हस्तलेख या अंगुली चिन्हों के अनन्यता के बारे में निश्चय करना हो। उसके बाद है, सॉरी, इसमें ट्वेल्थ में क्या होगा? डी नंबर का ऑप्शन सही होगा, ठीक है ना, उपरोक्त सभी मामलों में विशेषज्ञों की राय क्या है? सुसंगत है। उसके बाद है एक विद्यार्थी को भी साक्ष्य अधिनियम की धारा 45 में भी विशेषज्ञ माना जा सकता है। यह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किस बाद में प्रतिपादित किया गया था? अर्थात कोई स्टूडेंट है, ठीक है ना, कोई विद्यार्थी है, उसको भी क्या किया जा सकता है? विशेषज्ञ के रूप में माना जा सकता है। या, या तो शंकरिया बनाम राजस्थान राज्य में कहा गया, या भोगनी भाई या हीर भाई बनाम गुजरात राज्य, कानपुर विश्वविद्यालय बनाम समीर गुप्ता वो अन्य, पंजाब सिंह बनाम हरियाणा राज्य, ये किस केस में कहा गया था? तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? सी नंबर, कानपुर विश्वविद्यालय बनाम समीर गुप्ता व अन्य के बाद में कहा गया था, जो 1983 में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा हेल्ड किया गया था। उसके बाद है फोर्टीन क्वेश्चन, साक्ष्य अधिनियम की कौन सी धारा में तीसरे पक्षकार को राय, तीसरे पक्षकार की राय सुसंगत है? धारा चौदह, धारा चौंतीस, धारा चौवालीस या धारा पैंतालीस? तो यहाँ पे इसका सही आंसर क्या होगा? इसका जो सही आंसर है वो होगा डी नंबर का, अर्थात धारा पैंतालीस। उसके बाद है फिफ्टीन क्वेश्चन, जो हमारा इस लेक्चर का लास्ट क्वेश्चन है। अन्य व्यक्तियों की राय कब सुसंगत है? बिल्कुल ही सुसंगत नहीं होती, हमेशा सुसंगत होती है। सुसंगतता न्यायालय के विवेक पर निर्भर करता है या कुछ ही बातों के लिए सुसंगत होती है। इसका सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे इसका जो सही आंसर है वो होगा डी नंबर का, अर्थात कुछ ही बातों के लिए क्या होगी, अन्य व्यक्तियों की राय सुसंगत होगी किसी भी मामले में। उसके बाद यदि आपको मैं इस लेक्चर में कुछ हेल्प मिली है, ठीक है ना, यदि आपने आपको ये अच्छा लगता है लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you so much for watching Legalization Sir.